हेलो दोस्तों, S.k Electronics work में आपको स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास एक ये बोर्ड रिपेयर होने के लिए आया, जैसे कि आप पहचान तो गए होंगे अगर आप एक मैकेनिक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों जेब्रोनिक बीटी पिचानवे सौ मॉडल का एक पूरा बोर्ड है यहाँ पे। अब इसके अंदर जो प्रॉब्लम है दोस्तों, प्रॉब्लम ऐसी है कि ये मैकेनिक भाई का तो वो फंस गया इसके अंदर। मतलब फंस फंसना कैसे कि भाई एक यही तो चीज होती है कि हम जो हमारे कंपोनेंट दिखते हैं हमें मोस्टली जो ज़्यादा ख़राब होते हैं हम उनको टेस्ट करें और उनको नया डाल दें। अगर उसको सही डालने के बावजूद भी हमारा सेट ना चले, जब एक एक्सपर्ट मैकेनिक के पास ले जाना पड़ता है, जैसे कि हमारे पास आया है। अब इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, उन्होंने इस साइड पे सारे कंपोनेंट डाल रखे हैं, इस साइड पे भी सारे कंपोनेंट डाल रखे थे, लेकिन निकाल दिए। बात क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसमें क्या है कि आउटपुट में डीसी जा रही है, आउटपुट में डीसी जा रही है। चलिए पहले मैं आपको फॉल्ट दिखाता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इसकी आउटपुट है, ये आउटपुट है, और मैंने ये सबवूफर का एक स्पीकर लिया, कोई भी स्पीकर लिया उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, सबवूफर हो चाहे नॉर्मल हो। तो हमने इसको यहाँ से ऑन किया और इसको साइड से भी ऑन कर लेंगे, और यहाँ से देख सकते हैं ये हमने एक पिन लगा दी और यहाँ पे हम दूसरी लगा देते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देख सकते हैं, ये देखिए इसमें मतलब डीसी आ रही है आउटपुट में। ये देखिए, ये देखिए, अगर मैं ज़्यादा देर तक स्पीकर लगा के रखा तो स्पीकर खराब हो जाएगा। वैसे तो सीरीज में लगा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, बट मुझे स्पीकर अपना बड़ा प्यारा है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले मल्टीमीटर लेंगे, आपको दिखाएंगे कि इसके अंदर एसी आ रही है डीसी आ रही है। तो माइनस पे माइनस, प्लस पे प्लस, आप देख सकते हैं तैंतीस वोल्ट डीसी वोल्ट आउटपुट कर रहा है ये सर्किट। तो इसके अंदर दोस्तों क्या हुआ होगा चलिए चेक करते हैं। जब ऐसी कंडीशन में आपके पास सर्किट आए ना इस तरह का, जेब्रोनिक का हो, जेब्रोनिक काफी सारे मॉडलों में लगता है, ज़्यादा जरूरी नहीं कि जेब्रोनिक का ही हो तभी ऐसा फॉल्ट आएगा। दोस्तों काफी सारे मॉडल हैं हमारे इंडिया में जो यूज होते हैं और इंडिया से बाहर भी, उनमें सबसे ज्यादा ये वाले बोर्ड और इस तरह के बोर्ड या देखने में इस तरह से थोड़ा कुछ चेंज होगा, पर मैकेनिज्म एकदम बिल्कुल सेम होगा जो रिपेयर करके दिखाएंगे। चलिए इसे रिपेयर करें। सबसे पहले पावर इसका हटा देते हैं। पावर हटाने के बाद दोस्तों सबसे पहले जो ऐसी कंडीशन बनती है ना, वो इन ट्रांजिस्टर की वजह से बनती है। ये जो ट्रांजिस्टर देख रहे हैं आप, सबसे पहले हमें ये जांचना होगा इसमें के अंदर सही ट्रांजिस्टर लगा हुआ है या नहीं लगा। वैसे मैं यहाँ पे लिख भी रखा है बेचारे ने। इसमें मैं बताता हूँ जो पिचानवे सौ मॉडल, जितने भी हमारे पिचानवे सौ मॉडल हैं उसमें जो ट्रांजिस्टर लगता है दोस्तों, यहाँ पे जो बड़े वाला ट्रांजिस्टर लगता है आपका एनपीएन ट्रांजिस्टर लगता है। एक एनपीएन ट्रांजिस्टर होता है उन्नीस तिरालीस तो होता है हमारा पीएनपी ट्रांजिस्टर, और इक्यावन अट्ठानवे, और जो दोस्तों एन जे जीरो टू इक्यासी होता है ये भी, और बावन सौ, ये हमारा एन पी एन ट्रांजिस्टर होता है, जो कि यहाँ पे बिल्कुल ठीक लगा रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे बीच में लगा रखा है एन, यहाँ पे N J zero two eight one transistor, और साथ में दोस्तों नौ सौ चालीस लगा हुआ है, ये भी बिल्कुल ठीक लगा हुआ है, और इधर लगा हुआ है उन्नीस इकतालीस।
यहाँ पर, जो कि ठीक लगा हुआ है। दोनों बीच में एनपीएन लगते हैं और साइड साइड में पीएनपी लगते हैं, जो कि बिल्कुल ठीक लगा हुआ है। तो ऐसी कंडीशन में सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये चारों डायोड चेक करने हैं और दोनों फ़िल्टर कैपेसिटर वोल्टेज चेक करनी है, इक्वल है नहीं है। उसके बाद ट्रांजिस्टर चेक करेंगे। चलिए स्टार्ट होते हैं दोस्तों। तो मल्टीमीटर लेंगे, मल्टीमीटर कंटिन्यूटी मोड पर रहने देना है या हमारा तो ऑटोमेटिक है, चेक कर लेगा जैसे भी होगा। तो थोड़ा सा बीप आ रहा है, वो किस वजह से आ सकता है कि इसमें कैपेसिटर चार्ज होगा, थोड़ी देर रुका के रखना है। ये देखिए होते होते ये खत्म हो जाएगी रीडिंग। अगला चेक करते हैं, ये देखिए ये भी ठीक है, क्योंकि दोस्तों अगर खराब होता तो ओम्स में सौ डेढ़ सौ ओम्स के आसपास या बीप साउंड आता। ठीक है, ये बढ़ती जा रही है, कोई दिक्कत नहीं, कैपेसिटर चार्ज की वो है। यहाँ देखिए ओम्स में बढ़ती जा रही है, ये देखिए किलो ओम्स में चेंज हो गई। ये देखिए चारों ओके हैं। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों दो फ्यूज लगे हुए हैं, दो फ्यूज में से कोई सा फ्यूज भी ओपन होगा या माइनस वोल्टेज ना जा रही हो या प्लस वोल्टेज ना जा रही हो ट्रांजिस्टर, जब भी प्रॉब्लम करेगा। तो सबसे पहले फ्यूज भी चेक करेंगे। अब दूसरे नंबर पे फ्यूज सही है, इसको एक तरफ करेंगे, थोड़ा डायोड से अटैच ना हो, देख सकते हैं। दूसरा फ्यूज चेक करते हैं। <coughs> यहाँ पे दोस्तों दूसरा फ्यूज भी ओके है, डायोड ओके है, फ्यूज ओके है। अब दोनों फ़िल्टर कैपेसिटर वोल्टेज चेक करते हैं। चलिए इसे बैक साइड से लेके आते हैं। तो यहाँ से हम दोस्तों इसे बैक साइड से लेके आ गए हैं, आप देख सकते हैं ये हमने बैक साइड से लिया है। एक फिल्टर कैपेसिटर के कनेक्टर यहाँ पे है, एक फिल्टर कैपेसिटर कनेक्टर यहाँ पर है। तो अब हमें दोस्तों फ़िल्टर कैपेसिटर वोल्टेज चेक करनी है, तो मल्टीमीटर को यहाँ पे रख लेंगे और सेट को एक बार ऑन करते हैं। तो यहाँ पे ये वाला पॉइंट और ये पॉइंट एकदम अटैच है, तो एक ग्राउंड है। यहाँ पे यहाँ पे माइनस की वोल्टेज मिलनी चाहिए, माइनस की तैंतीस वोल्टेज जो कि बिल्कुल करेक्ट मिल रही है, और यहाँ पे हमारी प्लस की तैंतीस वोल्टेज मिलनी चाहिए जो कि बिल्कुल करेक्ट मिल रही है, ओके है। तो दोनों वोल्टेज ओके है। उसके बाद में ये देखेंगे जो दोस्तों ट्रैक्स हैं हमारे वो फटे हुए तो नहीं है ट्रांजिस्टर तक। तो यहाँ से आप देख चीज देखेंगे तो ये तो ग्राउंड पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, ये ग्राउंड पॉइंट हमारा यहाँ से जंप किया और जंप करने के बाद यहाँ पे हमारे सप्लाई सेक्शन पे आ गए, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद प्लस वाला, प्लस वाला पॉइंट आप देख सकते हैं, ये प्लस वाला पॉइंट है, ये कैपेसिटर का प्लस पॉइंट है, ये यहाँ से गया इस ट्रांजिस्टर पे आ गया। इस ट्रांजिस्टर से जाने के बाद एक जंपर यहाँ से यहाँ तक हुआ, इस जंपर को चेक करते हैं, ओपन तो नहीं है, ठीक है। ये भी जंपर भी, ये जंपर सीधा कहाँ जा रहा है, ये हमारा जंपर जा रहा है सीधा इस ट्रांजिस्टर पे, यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे, यानी कि इसके बेस कलेक्टर एमीटर पे। तो एमीटर से प्लस पॉइंट पे एक बार बीप चेक करते हैं, जो कि ठीक है दोस्तों, यहाँ तक यानी कि ट्रैक भी ठीक है, क्योंकि आपका दूसरा काम जो होगा ना यही होगा। उसके बाद में दोस्तों ये हमने प्लस वोल्टेज तो चेक कर ली, उसके बाद माइनस वोल्टेज और देखते हैं। यहाँ से हमारी माइनस वोल्टेज है, माइनस वोल्टेज यहाँ से ये ट्रैक होते हुए गया हमारा यहाँ, ये देख सकते हैं यहाँ का इस इस पे गया हुआ है, मतलब दूसरे ट्रांजिस्टर के एमीटर पे। तो ये माइनस वोल्टेज देखते हैं, तो परफेक्टली यहाँ पे मतलब जो रीडिंग है वो गई हुई है, यानी कि माइनस वोल्टेज यहाँ प्लस वोल्टेज यहाँ। अब प्रोब एक ग्राउंड कर लेते हैं इसकी, अब माइनस वोल्टेज और प्लस वोल्टेज कैलकुलेट भी कर लेते हैं। तो माइनस के तैंतीस वोल्टेज बिल्कुल करेक्ट है, प्लस के तैंतीस वोल्टेज बिल्कुल करेक्ट है। अब दोस्तों हमें करने हैं ये दोनों ट्रांजिस्टर चेक और ये दो ट्रांजिस्टर चेक और ये दोनों। अब मैं आपको एक छोटी सी चीज बताता हूँ भाई, यहाँ पे हमारे वोल्टेज स्टेबल है, <coughs> यहाँ पे हमारे वोल्टेज स्टेबल हैं, और अगर ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होते हैं बड़े वाले, समझना मेरी बात को, अगर ये ट्रांजिस्टर बड़े वाले शॉर्ट होते, जैसे इसमें यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं ये वाले बड़े वाले, अगर किसी वजह से शॉर्ट हो जाते तो दोस्तों क्या होता, हमारी ये वोल्टेज ड्रॉप होती, लेकिन वो कंडीशन नहीं हो रही, क्योंकि दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं बेस कलेक्टर, इसका इस वाले ट्रांजिस्टर का कलेक्टर और इस ट्रांजिस्टर का कलेक्टर, देखिए बीप एक जगह है, आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, क्योंकि ये स्पीकर के आउटपुट है। अगर ये कलेक्टर से एमीटर पे यहाँ शॉर्ट हो जाता है और कलेक्टर से एमीटर पे यहाँ शॉर्ट हो जाता है तो क्या होता है, जो माइनस प्लस वोल्टेज है वो आपस में चिपक जाती है, तो हमारे सीरीज बल्ब जो है वो शॉर्टिंग दिखाता है, और यहाँ पे जो ये वोल्टेज आ रही है ना, ये वोल्टेज ही नहीं आती। तो इससे हमें ये साफ पता लगता है कि बड़ा ट्रांजिस्टर हमारा ठीक है, लेकिन हम फिर भी आपको चेक करके दिखाएंगे। चलिए यहाँ से लाइन को हटा लेते हैं, कैपेसिटर डिस्चार्ज करते हैं, कैपेसिटर डिस्चार्ज किया। अब हम दोस्तों ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे। पहले हमारा एनपीएन ट्रांजिस्टर है, यहाँ पे बीच में एनपीएन ट्रांजिस्टर, एनपीएन ट्रांजिस्टर को क्या चेक करेंगे, पिन नंबर वन पे बेस है और दूसरे नंबर पे हमारा एमीटर कलेक्टर है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, हम इसे कंटिन्यूटी पे लगाते हैं, सीधा जो आपको दिखाई दे, ये देखिए इधर रखते हैं, यहाँ देखिए, ये देखिए 502, 505, यहाँ पे हमारी 200 आएगी, क्योंकि दोस्तों 220 ओम की रेजिस्टेंस इसके साथ लगी हुई है, मतलब पाँच सौ बावन आ रही है, ऊपर आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अभी रेजिस्टेंस की वैल्यू दिखाएगा अगर हम रेजिस्टेंस मोड पे से लगाते हैं। ये देखिए मैं आपको रेजिस्टेंस मोड पे दिखाता हूँ, ये देखिए 216 ओम दिखा रहा है, जबकि 220 ओम की रेजिस्टेंस यहाँ पे लगी हुई है, ठीक है। तो इसके साथ में दोस्तों हमारी एक रेजिस्टेंस लगी हुई है जो कि इसकी वैल्यू दिखा रहा है। तो ये ट्रांजिस्टर तो हमारा ओके है। उसके बाद में ये ट्रांजिस्टर चेक करते हैं, ये शॉर्ट तो नहीं है, ये देखिए मेगा ओम में रीडिंग आ रही है। ये ट्रांजिस्टर भी यहाँ पे हमारा ठीक है, यानी कि ये दो, दोनों बड़े ट्रांजिस्टर ठीक हैं। अब छोटे वाले पे आ जाते हैं, ये देखिए ये वाला छोटे वाला भी ठीक है, base to collector base to emitter, लेकिन यहाँ पे देखिए हाँ बढ़ने लगी। अगर ये रुकी रहती तो दोस्तों क्या होता है, यहाँ पे हमारा ट्रांजिस्टर शॉर्ट मिलता। तो यहाँ पे आप दूसरा चेक करेंगे, ये देखिए बढ़ती जा रही है रीडिंग, ठीक है, base to collector base to emitter, ये देखिए यहाँ पे ट्रांजिस्टर ठीक है, ट्रांजिस्टर चेक करने की विधि आपको आती होगी, नहीं आती तो हमारे चैनल पे जाकर देख सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों ट्रांजिस्टर तो ठीक है, क्योंकि उसने भाई उसने तो चेक करके हमारे पास भेजे, लेकिन हम अपने संतुष्टि के लिए और आपकी संतुष्टि के लिए चेक कर रहे थे। अब एक ट्रांजिस्टर यहाँ पे इसकी ड्राइव के लिए लगा होता है, उसको देखते हैं। ये ट्रांजिस्टर भी ठीक है, ये देखिए शॉर्टिंग नहीं है कहीं भी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपको मैं बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे एक पैंतालीस अट्ठावन आईसी लगे होते हैं और बारह बारह वोल्ट के दो जीनर डायोड लगे होते हैं, जो कि इसको ड्राइव कराने के लिए लगाए होते हैं इन दोनों ट्रांजिस्टर को, एक प्लस वोल्टेज के लिए, एक माइनस वोल्टेज के लिए। तो यहाँ पे ये जो हमारे जीनर डायोड है ना, इन दोनों में से अगर कोई सा भी शॉर्ट हो गया तो दोस्तों आपको सारा काम करने के बाद भी यहाँ पे मतलब ये जो प्रॉब्लम आई थी ना वो आएगी आएगी। तो यहाँ से मैं चलिए आपको दिखाता हूँ, ये वाला जीनर डायोड चेक करना है, ये चेक करना है, ये चेक करना है। तो इस वाले को चेक करते हैं पहले यहाँ से, ठीक है। ये अगला चेक करते हैं, ये भी ठीक है। ये वाला चेक करते हैं, ये भी ठीक है क्योंकि किलोम्स में रीडिंग आ रही है। ये चेक करते हैं, ये भी ठीक है। और इस साइड का चेक करते हैं, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे शॉर्टिंग आ रही है, साफ साफ शॉर्टिंग आ रही है, ये देख सकते हैं। ये जीनर डायोड हमारा शॉर्टिंग दिखा रहा है। तो हम इसको एक बार सेट से बाहर निकाल करके देखते हैं। इस जीनर डायोड को यहाँ से बाहर निकालते हैं, सॉरी ये चिपका होता है एक तरफ से, दोनों तरफ से चिपका होता है, वैसे सोल्डर लगा हुआ है। चलिए हम इसको यहाँ से बाहर निकालते हैं अभी। तो ये हमने दोस्तों यहाँ से बाहर निकाल दिया है, ठीक है। अब हम दोस्तों इसको जो है ना एक बार चेक कर लेते हैं, इसको यहाँ से एक बार चेक करते हैं। अब शॉर्टिंग तो नहीं आ रही है इसकी लाइन में, तो देख सकते हैं अब शॉर्टिंग नहीं आ रही है। और इस जीनर डायोड को फिर से चेक करते हैं जो हमने निकाला था। ये जीनर डायोड आप देख सकते हैं, इसको चेक करते हैं। ये देखिए दोस्तों शॉर्टिंग आ रही है इसके अंदर। और यहाँ से जीना दूसरी तरफ से चेक करते हैं। वैसे तो जब शॉर्टिंग है तो दोस्तों शॉर्टिंग ही है, ये देखिए फुल शॉर्ट है। तो दोस्तों ये जीनर डायोड हमारा शॉर्ट हो चुका है और ये 12 वोल्ट का लगा होता है। और यहाँ पे दोस्तों सिंबल भी बना हुआ है, प्लस किधर रखना है माइनस किधर रखना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए ये प्लस का निशान इधर है और माइनस का निशान इधर है, यानी कि पट्टी वाला सीन इधर रखना है। तो दोस्तों हम यहाँ पे अपना एक 12 वोल्ट का जीनर डायोड लेंगे, ये देख सकते हैं ये 12 वोल्ट का जीनर डायोड है। हमने 1 एम्पियर में 2 एम्पियर में ले लेना है। तो हम इसको यहाँ पे सोल्डर करेंगे अभी।
तो यहाँ से हमने एक <coughs> इसको इस तरह से हमें मोड़ लेना है। बारह वोल्ट का जीना डायोड लिया है हमने और यहाँ पर इसको हम सोल्ड करेंगे अभी। इसे यहाँ से हल्का सा मोड़ लेंगे। ये एस एम डी में था पहले, इसमें हम इसमें नॉर्मल लगा रहे हैं तो थोड़ा सा दिक्कत आएगी, पर इसमें लगा देंगे, उसमें हल्का सा पेस्ट डाल देंगे जो हमारा टाइट हो जाता है। <coughs> इसको यहाँ पे सेट करते हैं। तो दोस्तों इस तरह के छोटे छोटे फॉल्ट इनके अंदर आ जाते हैं। किस वजह से आते हैं? जब आपके ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो जाते हैं ना, तो आप क्या करते हैं, सीधा ट्रांजिस्टर डालना शुरू कर देते हैं और आगे कुछ भी चीज़ चेक नहीं करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने जो जीना डायोड है वो लगा दिया है और अब एक बार इसको सेट को ऑन करके देखते हैं। सेट ऑन किया और प्रोब ग्राउंड करते हैं, एक एक प्रोब ग्राउंड करते हैं और इसके पॉजिटिव पे लगाते हैं। तो आप देख सकते हैं बारह वोल्टेज यहाँ पे बिल्कुल सही आ रहे हैं। पहले हमने चेक नहीं करे थे, बस दिक्कत ये थी, पर लेकिन अब बारह वोल्ट आ चुके हैं जो कि ड्राइव के लिए है इसकी। तो <coughs> एक बार चेक कर लेते हैं, आउटपुट चेक करते हैं इसकी कि कोई डीसी तो नहीं आ रही है। पहले डीसी मैं आपको इससे दिखाता हूँ मल्टीमीटर से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी डीसी नहीं है। ये देखिए कोई डीसी नहीं है, आपको सिर्फ बीप साउंड आ रहा होगा। अब यहाँ पे हमने स्पीकर लगाया, आप देख सकते हैं ये स्पीकर लगा दिया, ये देख सकते हैं। स्पीकर लगाने के बाद में यहाँ पे अब कोई जैसे डीसी आ रही थी, अप डाउन हो रहा था अपने आप ही, मतलब डाउन जा रहा था तो कभी अप आ रहा था। और यहाँ पे अब एक बार साउंड और चेक कर लेते हैं इसका। सेट ऑन है, ये देखिए, ये देखिए। चलिए मैं एक बार आपको सॉन्ग प्ले करके दिखा देता हूँ इसके अंदर। चलिए मैंने यहाँ से ऑडियो की लीड ली, एक प्रोब इसको ग्राउंड कर दिया यहाँ से और एक यहाँ पे लगा देंगे। ये ये देखिए, ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जैसे ऑडियो वाली पिन पे लगाया <coughs> तो हमारा सेट जो है बिल्कुल प्रॉपर चल चुका है दोस्तों। एक जीना डायोड का फॉल्ट था छोटा सा और हमारा ये सेट बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो चुका है। इसी तरह की दोस्तों वीडियो हमारे चैनल पे देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। काफी मेहनत करके आपको सिखाते हैं। आपको कुछ समझ में आया तो एक लाइक कर देना और जो चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर देना। और हमारा बिल्कुल बोर्ड ओके है दोस्तों, वही बोर्ड है, वही सब कुछ आपके सामने बिल्कुल लाइव सिखाया आपको। तो प्लीज एक प्यारा सा लाइक कर देना और दोस्तों जय हिंद जय भारत दोस्तों अपने कमेंट में लिख देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट में। जय हिंद जय श्री राम।